हालो एबरीवन वेलकम टू विदास्त्रा आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे की दा हिंदू न्यूज पेपर पढ़ने की क्या क्या बेनेफिट्स होते हैं कैसे यह एंगलिस में हमारे मांक्स इंप्रूब करते हैं तो एंगलिस को पढ़ने के लिए सबसे जो में इ मैं और हुटेंड़ समाने कोनक announसा grammar और वोकचल तो ग्रामर आप पढ़ने रहे हैंगे अंडेस्टेंडींगे आपको यहां से इस हमारी होती है जिससे हम Confbearant जाले क्लोज टेस्ट पैड़ा जंबल्स और इसके अलाबा कॉम्पेडिहंसन का जो पार्ट होता है ना वह हम लोग अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं क्योंकि यह जो तीनों चीज़े हैं इसमें अंडरस्टेंडिंग डेवल हमारा काफी हाय होनी चाहिए इसके साथ-साथ अग हमारी डेवलफ यह कैसे कैसे होता है तो यह बस एक ही चीज आपेटिंग डेटिंग डेटिंग क्या करना है में हो सकता है आपकुछ भी पड़ो बस आपको रीड करना है तो एसे लिग करो यह नोवेल रिड करो या भी या फिर कोई न्यूज पेपर करो मैं आपको benefits बताता हमें न्यूज पेपर रीट करना चाहिए या नोवेल या कोई भी बुक्स रीड करना चाहिए तो देखो अगर बुक्स रीड करते हैं तो वहाँ जो एकडेमिक सब्सक्राइब करना चाहिए तो नोवेल में क्या होगा इंट्रेस्टिंग सा इस्टोडी होगा वहाँ पढ़ने के बाद हमें बस मजा आएगा जिसे हमारी understanding develop हो बाएगे यह हुआ novel और बुक्स पढ़ने के इसमें क्या क्या हुआ novel में क्या हुआ कि हमारी understanding develop होगी with the interesting story और books में क्या होता हमारी information का जो level होगा वह increased होगा बुक्स पढ़ने में अब आते हैं न्यूज पेपर में आप लोग खुद से बताईएगा तीनों में से हमें क्या पढ़ने जाएए न्यूज पेपर में होगा क्या आपकी तो अंडरस्टेंडिंग डेवलप होगी ही होगी इसके साथ साथ आपके जो बेसिक knowledge है हमारी सुरोंडिंगस में क्या यह पाते तो पता चलेंगी यह चलेंगे इसके साथ न्यूज पेपर में जो एडिट्रील वला सेक्षन होता है वोहाँ पे लोगों के व्यूज जो भी पार्लियमेंट में जीतने भी एक्ट पास होते हैं या कोई भी scheme government launch करती है चाहे वो state government हो या central government हो इसकी criticism and उसके जो benefits होते हैं ये दोनों चीजे वहाँ पर mention किये होए होते हैं editorial वाले पार्ट में इसमें अच्छे अच्छे रैडर के जो views होते हैं ये हमें जानने को मिलते हैं जिसका benefit हमें कहां मिल पाता है टायर 3 के paper में टायर 3 में जब आपके essay जो पूछे जाते हैं वहाँ पे आप इसको अच्छे से लिख सकते हैं क्योंकि टायर 3 में जो topics होते हैं वो ज्यादातर क्रेंट से होते हैं हाला कि कभी-कभी conventional topic भी आ जाते हैं बट maximum time में दिखा गया क्रेंट से आता है जैसे last time covid का topic आ गया था तो covid के बारे में हम लोग कैसे लिख सकते थे जब तक हमें covid का पूरा idea नहीं हो तो हम कोई भी नहीं लिख सकता है ना इसी तरीके से अगर news paper पढ़ते हैं तो हमें चीजों की basic basic knowledge आ जाती है जिससे हम अपने essay को यहां से enhance कर सकते है तो news paper में क्या-क्या benefit हुआ हम हमें कोई भी current topic का अच्छा सब पता चल जाता है लेकिन यह नहीं सोचिएगा कि current affairs हमें यहां से complete करनी है नहीं यहां से अगर आप current affairs complete करोगे तो आपको काफी सदा time यहां पर invest होगा यह वेस्ट होगा जो भी आप समझे यह वह होगा आपको current किसी ना किसी institute के या किसी भी PDF से आपको करनी है monthly wise हो सके तो आपके पास time है आपके पास math English and reasoning बढ़ियां से इसका level ठीक है तो आप daily wise भी कीजिए क्योंकि gk कोई limit नहीं होता है तो news paper में यह benefit क्या क्या होए हमें इसके understanding level develop होगी पहली बात दूसरी बात current चीजे जो चल रही है उसका हमीं पता चलेगा और तीसरी बात क्या कोई भी चीज है कोई भी government वेगरा स्कीम है या कोई भी चीजे हमारे आसपास में चल रही है for example अभी Russia Ukraine war हुआ इससे इंडिया पर क्या impact पड़ा इंडिया से related और भी जो जो चीजे हो रही है for example इंडिया का क्या रोल रहा इंडिया का क्या-क्या योग जिसके effect जो पड़े वो क्या-क्या होगे इन सब चीजों के बारे में हमें यहां से news paper से पता चलता है यह novel से पता नहीं चलेगा किसी भी academic book से पता नहीं चलेगी यह सिप और सिप news paper से पता चलेगी जिसका पड़ियो आप tier 3 की paper में अच्छे तरीके से अपने essays लिखने में कर सकते हो इसके साथ यह साथ जो प्रेशी आती है प्रेशी भी कई बार क्रेंट से रिलेटेट ही आ जाती है तो प्रेशी का जो section है ना tier 3 के paper में वो भी हमें news paper से अच्छा benefit हो जाता हूँ आप लिखने में अगर आप English meeting में अपनी tier 3 की paper दे रहे हो तो ठीक है तो news paper हमें क क्यों पढ़ना चाहिए क्योंकि इसकी काफी सारे benefits है as compared to novel and academic books, academic books and novel में आपकी बस understanding level increase होगी with the ancient vocabulary, news paper में क्या होगा आपको नय नय vocabulary मिलेंगे, इसके साथ-साथ आपके जो level है understanding level तो बढ़ेगे ही बढ़ेगी, साथ-साथ current level भी बढ़ेगा और current information है, current information है, current information आपके surroundings में क चल रहा है, इसकी भी जानकारी होगी, साथ-साथ आपके understanding level, आपके खुद की views, आप अपने opinions दुसरों के साथ share कर सकते हो, news paper पढ़ने के बाद, आपका जो thinking level होगा, यह बिल्कुल एक अलगी level का हो जाएगा, बांकि लोगों के साथ जो की news paper नहीं पढ़ते हैं, उनके comparison म कैसे हैं, इससे पहले news paper कौन सा पढ़ना चाहिए, देखिए, the Hindu सबसे बढ़ियां बाना जाता है, लेकिन आपके यहां पे यह अब लेवल है या नहीं है, यह भी डिपेंडे करता है, क्योंकि यह साड़े जगा पे नहीं होते है, the Hindu, यह भी एक अच्छा news paper, यह अगर यह अच्छा, बिल्कुल correct होता है, बाकी news paper का मुझे नहीं पता, आप देख लेना, लेकिन ज़्यादा तर suggested news paper यही तीनों है, मैं सबसे ज़्यादा दा हिंदू, उसके बाद Indian Express, then Times of India, okay, so अब हम चलते हैं, news paper पढ़ना कैसे, और कौन-कौन से topic पढ़ना, for example, यह जो news paper आ बहुत ज़्यादा जाने वाला है, almost 3-3,5 गंटे लग जाएंगे, तो आपको इसमें बिल्कुल selected topics पढ़ना है, कौन-कौन से, हमको कोई भी political topic नहीं पढ़ना है, जिससे की हमारा exam में नहीं आने वाला, political topics in the sense की party से related, for example, यहाँ पे एक नए news आप देख सकते हूं, क्या है बीजेपी सस्पेंट्स, एमेले, राजा सिंग, आपटा एडेस्टोबर, कंट्रोवर्सेल रिमार्क्स, तो यह तो political news है, लेकिन आपको यह पता होनी चाहिए न, कौन से कंट्रोवर्सेल रिमार्क्स से इसको सस्पेंड किया गया, बीजेपी की दोड़ा, आपको यह इसके साथ सब नेक्स्ट टॉपिक, तो हमें यह political news है, बट इसे हमें पढ़ना, यह आपको चूज करना है, फिर आगे दिखो, एक political news मैं आपको और दिखा रहा हूँ, यह तो political news है, क्या इसका हमें exam से कोई related है, लेना देना है, नहीं, क्योंकि इसका कोई भी impact हमारे exam नहीं, यह किसी भी particular political party है, इसको कौन lead करेगा, इसके बारे में, इस article में हमें बताया गया है, तो हमें यह news नहीं पढ़ना है, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे है, all political parties on one side, everybody wants free advice, Supreme Court says, okay, everybody wants free advice, तो free advice के उपर, जो essay का topic है, यह बन सकता है, हमें यह पढ़ना चाहिए, अभी हमारे country में free advice का, जो मुद्धा है, वो चल रहा है, हमें यह मुद्धे का पूरा-पूरा understanding होनी चाहिए, ठीक है, हम UPC के paper लेकिन नहीं जा रहा है, बट हमको पता ह मुद्धे का है, इसका जो, अब देखो, अब जाब आभी यह topic पढ़ोगे, तो आप क्या होगी, free advice कैसे जानोगे, आप सारे article इसके पढ़ोगे, article पढ़ोगे, ताप के understanding level बढ़ेगी, इसमें नहीं ने vocabs आएंगे, vocabs को आप क्या करोगे, जो जो पता नहीं होता होगा, आप उसे छोटा सा notebook में note करोगे, और उसके meaning जानोगे, पहला benefit क्या understanding बढ़ेगी, दुसरा vocab बढ़ेगा, तिसरा benefit क्या, आप इसके, इसमें अलग-अलग लोगों की view जानोगे, और अपने opinions इसमें share करोगे, मतलब आप अपने से सोचोगे, अच्छा, फिरी advice यह होता है, इसमें यह होनी चाहिए, और यह नहीं होनी चाहिए, ठीक है, आप आते हैं यहां फिर, DRD होना है, क्या किया, Indian Navy Test Fire Indicially Missile VL, ठीक है, यह Indian Navy ने एक Missile Fire कर देगी, यह क्रेंड में आ सकता है, बस आपको एक बाड़ इसको go through हो जाना है, क्या हुआ है, recent time में, ठीक है, ऐसे ही पड़ना है, आपको कौन कौन से न्यूज छोड़ना है, यह छोड़ना है, प्लिटिकल न्यूज, सुप्रेम कोड में, हीर पिली अगेंस टेमेशन इन, बिल्किस केस, आपको इस, बिल्किस केस है, क्या आपको इसके बाड़े में पता हो जाए, यह बिल्किस केस क्या है, और Supreme Court इसके petitions को hear करेंगे ठीक है इसके बाड़े में आपको पढ़ना है बस एक बड़ गोथुरू हो जाना है हाँ अब आते हैं यहाँ पे नितियस कुमार्ट टुक अउन हिंदू मिनिस्टर टू टेंपल यह पोलिटिकल नियुज है और इससे हमारा एक्जाम में कोई भी लेना देना नहीं है इसकी understanding आपको होनी चाहिए ठीक है गोवर्मेंट एमेंड सुप्रीम कोट जजेज रूल्स अब गोवर्मेंड जो है सुप्रीम कोट के जू रूल्स है उसको एमेंड गया है तो यह टोपिक हमारी कहीं कहीं information level को increase करेगा increase करेगा तो हमें पढ़नी चा न्यूज के कौन कौन से पार्ट पढ़ने है आपको जो न्यूज के पार्ट डिवाइड करने है न वो तीन पार्ट में डिवाइड करने है कैसे 10 मिनट 10 मिनट 10 मिनट 30 मिनट में पढ़ो ठीक है अगर आप ऐसे पढ़ोगे विदाउट डिवाइड के विदाउट किसी पर् तो लगें जाएंगे आप कितना भी कम कोशिज करो पढ़ने की फिर वे तो दस-दस-दस करका करके आप इसको डिवाइट करो आप तीस मिनट में जरूर आप दा हिंदू को खतम कर दो पढ़के तो यह दस मिनट क्या होनी चाहिए सबसे पहला वाला जो दस मिनट है न यह हमा इसके अलावे जो भी छोटे-छोटे न्यूज है वह हमें पढ़ने है इसमें आपने यह यह टोपिक मैंने आपको दिखा दिया आप चलते हैं सिधे अब यहां देखिए सेकेंड पेज में यह क्या है चाइनीज मंजा सिनिप्स और देशी चैलेंज है यह हमारे एक्जाम स अब इसके अपने इसे एक बार गो थू हो जाना ठीक है ऐसे ही अपनी न्यूज कौन सा पढ़ना है कौन सा नहीं पढ़ना आप इसको किक बढ़ने में कितना पढ़ने के बास यह तब लगे गा जब पог gjए पहले बार पढ़के जलूरी नहीं कि सारे दीने के वोगे आपको maximum vocabulary तब याद होंगे जब आप 10 से 15 दिन, 20 दिन, 25 दिन इनके editorial के साड़े vocabulary याद कर लोगे जो जो आप 20 दिन तक पड़े हो, जो जो vocabulary नहीं आ रही थी, उन साड़े vocabulary को note down करके अपने short note box में जो कि वेक्रिंग लेडी का book होगा, मतलब notebook होगा, उसको साड़ा याद करने के बाद आपके जो यह speed है पड़ने की, वो increase होगी, understanding increase होगा, यह अगर आपको अभी पड़ने में 20 मिनट लगेगा, तो हो सकती 20 दिन के बाद आपको यह 5-6 मिनट में complete हो जाएगी, अभी आपको scientific Indian, the implications of the 50 rollout for law enforcement, यह दोनों न्यूज आज के लिए काफी ज़्यदा important है, है ना, और इधर क्या, r3 wise a way to mark state in excel, यह तीनों न्यूज आज के लिए important है, तो हमें आज यह तीनों पढ़ लेनी चाहिए, अगर आपके पास time है, तो, वो जो मैं 10-20 मिनट का डिवाइड किया था, अगर पढ़ता तो, इससे कैसे पढ़ता है, इससे 5 मिनट, 6 मिनट में किसे complete कर लेता, 5-6 मिनट में इससे complete कर लेता, क्योंकि मैंने पहले से पढ़ रहा हूँ, इसलिए मेरे को जल्दी से एडिवाइड पढ़ा हुआ हो जाता है, आप सुरू से पढ़ोगे, तो आपको time लगेगा आप इसे टाइम लगाईएगा टाइम लगाते लगाते दीरे दीरे आपका भी स्पीड बढ़ जाएगा और आप 10 मिनट में दो से तीन एडिटरियल अड़ाम से पर सकते हो दस से पंदा मिनट में ठीक है तो बस यहीं बताना था दा हिंदू हमारे एंगलिस के सेक् आपको बताना था यह कैसे पड़ा जाता है हिंदू तो थैंक यू अली इन इस वीडियो आई होप यू हैब अन्डेस्टेंट वाटाइम एक तो वाटाइव उन्डेस्टेंट ओके तो थैंक यू गूडवाय है वनास्नाइट और वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब चैनल पे नए है तो सब्सक्राइब किजिएगा चैनल को लाइक कीजिए अच्छा लगे तो ना लगे तो डिजलाइक कीजिए और कारं जरूर कमेंट बॉक्स में में मेंसल कीजिएगा और शेयर अपनी दूसतों के साथ कर दीजिएगा ठैंक यू गूडवाय